चोहदी चलन सिंग जी को सुनने के लिए, उनको छूने के लिए, उनको बहतर तौर से समझने के लिए दूर दूर से गांगवाओं से लोग चले आते थे अब मैं ये भी मानता हूँ, दस साल मैं विपक्ष में रहा हूँ, कुछी देरे सदन में मैं इस तरव बैठा हूँ, लेकिन मैंने देखा है, कि दस साल में जो आज सरकार है, इनकी कारिश हैली में भी चोहदी चलन सिंग के विचारों की जलक है जब आदरने प्रधान मंत्री जी, ग्रामे इन छेतर में सोच की दुर्विवस्थाओं पे प्रकास डालते हैं, जब महिला सोस्क्ति करण को अपना प्लैटफॉर्म भारत सरकार बनाती है, और गांगाओं में जागृत्ति पैदा करती है, तो मुझे उसमें चोहदी चरन स जी की बोली यादा की, सभपती जी, हम लोग नेताओं को समझ नहीं पाएंगे अगर हम इसी तरह बटे रहेंगे, कुछ लोग उनके अंदर ब्रहम हैं, कुछ लोग ये भी कहते हैं, हम मानते हैं के चोहदी चरन सिंग जी जाटों के नेता थे, सिर्फ किसानों की वकालत कर पते थे, ऐसा नहीं, वो विचारक थे, और उनके इंटेलेक्टुलिजम पे, जो टेरेंस जे बायर्स, जो प्रफेसर थे, ओरेंटल कॉलेज इन आफ्रिकन स्टेडीज लंडन स्कूल में, उन्होंने किताब लिखी है, चरन सिंग 1902-87, एन असेस्मेंट, मैं उससे कोट कर प्रफेसर, चरन सिंग दिय है, चरन सिंग बंसाफिए प्लेज기는 आपक डिखी की आपके लिखी हैने इन झाहँआ शोटिने, इन तर इंट झायो खिने समय चाहाँँ叱्दोबशी लंडन जो प्रधान मंत्री जी ने और भारत सरकार ने चौधी साहब को भारत रित्न दिया है मैं मानता हूँ उससे दो बड़े काम हो जाते हैं एक के चौधी साहब की लेगिसी को हम दुबारा इंस्टिूशनलाइज करते हैं देश के सभी विशुद्यालों में पढ़ रहे चात्र उनके अंदर आपने एक नई जिग्यासा पैदा की है गाओं में पल रहे नौजवानों के अंदर एक नई जिग्यासा और भावना आपने पैदा की है देश के अर्ष, सास्त्री और मुखेदारा में जो लोग नीतिनी धारक हैं आपने दुबारा उनको कहा है कि चौदी चरंसिंग को आप स्टडी कीजिए अपने स्टडी में शामिल कीजिए अपने अध्यन और विचार और अनुसंदान में शामिल कीजिए दूसरा बड़ा काम जो भारत सरकार ने किया भारत रत्न देकर होसला बढ़ाया मैं मानता हूँ कि ये एक महज पुरुषकार नहीं है सबसे बड़ा सम्मान है और मैं जानता हूँ कि आज कि जीवन समस्या देश के सामने और चौनवतिया हैं किसानों की समस्या हैं भारत रत्न देकर उनका हल नहीं निकलता लेकिन आने वाले सालों में जोपड में पैदा होना वाला व्यक्ति जब वो कहेगा अगर मुझ जैसा चौधी चरंसिंग बन सकते हैं भारत रत्न उनको मिल सकता है तो मैं भी अपने समस्याओं का समधान खुद करने में सक्चा हूँ यह बहुत बड़ी जीत हासिल हुई है मैं तो चाहता था कि क्यूंकि चौई साब मेरे अकेले नहीं है एक पार्टी की नहीं है मैं अपील करता हूँ कि उनके लंबे राजनिते को समाजिक जीवन में जो भी शक्तियां उनके साथ आएं जो भी नेता आज इस सदन में मौजूद है उनके इस लेगी सी का हिस्सा वो भी है जैमिदारी उनकी भी है कोई वसीयत में कोई समपत्ती वो छोड़के नहीं गए थे आदमी तब तक जिन्दा रहते हैं मैं उमीद करता हूँ कि सभी दल के सम्मानित सदस गाउं गाउं तक चौदी चरंशिंग जी की विचारों को ले जाएंगे और मैं फिर अपने तरफ से रिणी हो कहना चाहता हूँ एक जमीनी सरकार जो जमीन की आवाज को समझती है और बुलंद करना चाहती है ऐसी ही सरकार धर्ती पोत्र चौदी चरंशिंगी को भारत रतन बे सकती है धन्यवाद शौट दूरेशन इसकेशन नोटिसेशन अब बिन रिचीवड फॉलूइं मेंबर्स तो रेस इसकेशन इसरे बिचिवड इनुटर इंड व्याँ एक्रम है on 8th February 2024 and its impact on the lives of people of the country Shri Sushil Kumar Modi, Shri Prakash Zawdekar, Shri Brajlal, Shri Sushil Kumar Modi जैन चौधरी का संसद में बड़ा बयान मोधी सरकार में चौधरी साहब की जलक ये कहा इन्होंने कहा समान पर राजनीती बिल्कुल भी ठीक नहीं है हम सब कब तक बटे रहेंगे मोधी सरकार ने बड़ा काम किया है सराहना होनी चाहिए जैन चौधरी का संसद में ये बड़ा बयान इन्होंने कहा मोधी सरकार में चौधरी साहब की जलक है सबापते जी आज में परमाजी नतिंगी जोनी को परमाजी इस सांसदों के इस सदन की कारवाई के दौरान दुर्वेवार को लेके बहुत दुखी हूँ आपने मेरी नहीं देश की भावनाओं को व्यक्त किया सबापती जी आपने मुझे संरक्षन दिया बड़ी अचंबा मुझे होती है सबापते जी आज मैं परमाजी नतिंगी जोनी को परमाजी इस सांसदों के इस सदन की कारवाई के दौरान दुर्वेवार को लेके बहुत दुखी हूँ आपने मेरी नहीं देश की भावनाओं को व्यक्त किया सबापती जी आपने मुझे संरक्षन दिया बड़ी अचंबा मुझे होती है सबापते जी आज मैं परमाजी नतिंगी जोनी को परमाजी इस सांसदों के इस सदन की कारवाई के दौरान दुर्वेवार को लेके बहुत दुखी हूँ आपने मेरी नहीं देश की भावनाओं को व्यक्त किया सबापती जी आपने मुझे संरक्षन दिया बड़ी अचंबा मुझे होती है कि हम चौधी चरन सिंग जैसी शक्सियत को किसी गट जोड के बनने और तोडने और चुनाव लड़ने और जीतने तक सीमित रखना चाहते है लेफ्ट, राइट, सेंटर में हैं बटे रहेंगे तो ये देश के जो असली धरती पुत्र थे उनका आदर और सम्मान हम कैसे रख पाएंगे मैं ये मानता हूँ कि देश में जितने महान नेता आये है सबने एक दूसरे से कुछ ना कुछ लिया है, सीखा है प्रेड नाय ली है चौदी चरन सिंग जी गांधियन सिंप्लिसिटी को अपना असूल बना के उन्होंने जीवन जिया